हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ में टेस्टी, चटपटी और हेल्दी सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे आप सिर्फ पाँच मिनट में बिना तेल या फिर दो बूंद तेल के साथ भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस रेसिपी में हल्का सा क्रंच है और थोड़ा सा सॉफ्टनेस है, तो यानी कि क्रंची और सॉफ्टनेस दोनों है इस रेसिपी में। तो चलिए देर किस बात की, फटाफट बनाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ले लेंगे चॉपर। चॉपर में हम डालेंगे यहाँ पर दो मिर्ची, बीच में से कट कर कर डाली है। साबुत डालेंगे तो हो सकता है कि जो इसके पीसेज हैं वो मोटे-मोटे रह जाए। और एक प्याज लिया है, इसको भी यहाँ पर रफली चॉप करके डाला है। दो तीन यहाँ पर लहसुन की कलियाँ ली है, अगर लहसुन खाते हैं तो डाल सकते हैं और नहीं तो स्किप कर दे, छोड़ दे यानी कि। और यहाँ पर ली है एक शिमला मिर्ची, जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया। मतलब ये कि जो भी सब्जी आप इसमें लेना चाहते हैं ले सकते हैं, बस थोड़ा सा काट काट कर डालें। ऐसे ही मैंने यहाँ पर आधी गाजर ली है और लिया थोड़ा सा धनिया। धनिया हम लास्ट में नहीं डालेंगे, यहीं पर ही डालकर इसको साथ में चॉप कर देंगे सब्जियों के। तो चलिए चॉप कर लेते हैं। जितना हो सके उतनी सब्जियों को आप यहाँ पर बारीक चॉप कर लें। अगर आपके पास चॉपर का ऑप्शन नहीं है, यानी कि चॉपर नहीं है, तो आपके पास मिक्सी है, उसके छोटे वाले ग्राइंडर में इन सारी चीज़ों को डालकर आप रोक रोक कर एक या दो बार मिक्सी को चला देंगे, तब भी ये अच्छे से इस तरीके से दरदरी पीस जाएंगी। तो ये देखिए, ये सारी जो सब्जियां हैं महीन हो गई हैं, बारीक हो गई हैं जितनी हमें चाहिए थी। तो चलिए इन्हें रख देते हैं अभी एक साइड में। इससे पहले हम कर लेते हैं एक छोटी सी तैयारी। तो यहाँ पर मैंने दो उबले हुए आलू लिए हैं, जिनको ठंडा कर कर छील लिया था और अच्छे से मैश कर लिया है। आप मैश कर ले, कद्दूकस कर ले, बस गुठली नहीं रहनी चाहिए, यानी कि लम्स बिल्कुल नहीं रहना चाहिए आलू के अंदर। अब डालेंगे इसमें कुछ बेसिक से मसाले। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच डाल रहे हैं कुटी मिर्च, थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें गरम मसाला, साथ में डालेंगे एक चौथाई चम्मच ही भुना जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच डाला है हमने इसमें धनिया पाउडर। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से यहाँ मिक्स दे देंगे। कुछ भी फालतू मसाले इसमें हमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ये उसके बिना भी बहुत चटपटा बनेगा। और ये जो हमने मिक्सचर बना के तैयार करा है सब्जियों का, ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। आप यहाँ पर गोभी, पालक या फिर पत्ता गोभी भी ऐड कर सकते हैं सब्जियों के साथ में। अब टेस्ट अकॉर्डिंग हम नमक डालेंगे। नमक हम जितना भी खाते हैं, कम या ज़्यादा, उस हिसाब से आप यहाँ डालें। और इन सब्जियों को और इन आलू को पहले हम अच्छे से यहाँ पर आपस में मिक्स दे देंगे, उसके बाद ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो देखिए जो हमारी सब्जियां थी वो आलू में यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब हमें करना क्या है, अब हम यहाँ पर लेंगे एक कप सूजी बारीक वाली। अगर आपके पास बारीक वाली ना हो तो आप इसको ग्राइंडर में चला के एक बार थोड़ा सा बारीक कर लें। आप इस रेसिपी को सूजी की जगह एक कप आटे से भी बना सकते हैं, पर अगर आप ये रेसिपी सूजी से बनाएंगे तो थोड़ी सी क्रंच बनेगी। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया है कि इस रेसिपी में थोड़ा सा क्रंच भी है, वो सूजी की वजह से ही है। तो साथ में हमने यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। अब सूजी काफ़ी पानी पीती है, तो पानी आप यहाँ थोड़ा देख कर ही डालें। सूजी को हम यहाँ अच्छे से मिक्स दे देंगे। आप देख ही सकते हैं बढ़िया सा मिक्स आ गया है।
अब जैसे कि आप जानते ही हैं, सूजी है तो थोड़ा फूलने के लिए टाइम लेगी, तो बस यहाँ पर हम मिक्स कर कर इसको पाँच या सात मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देते हैं। इतने कर लेंगे हम छोटा मोटा कोई और काम। तो चलिए पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं और पाँच मिनट यहाँ पर हो भी चुकी है। आप देख सकते हैं अच्छे से जो सूजी है हमारी फूल चुकी है, हल्का हल्का पानी ऊपर आ गया है। तो इस घोल को हमें यहाँ पर ना तो ज़्यादा गाढ़ा रखना है ना पतला रखना है। तो ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट घोल बनकर तैयार है। हमें इसमें कोई पानी वगैरह भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल इसी तरीके का हमें यहाँ पर ये घोल चाहिए। हमें इसमें ना दही ऐड करनी है ना इसमें सोडा ऐड करना है, ये ऐसे ही बहुत मज़े का बनता है। तो चलिए गैस पर हम यहाँ एक पैन, कढ़ाई, तवा जो भी आपके पास हो इजी से वो आप यहाँ पर चढ़ा दीजिए। हल्का सा नीचे तेल लगा दीजिए। अगर आप तेल नहीं खाना पसंद करते हैं, अगर आप तेल को अवॉइड करना चाहते हैं तो आप बिना तेल के भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। बस थोड़ा सा इस तरीके से रोटी के आकार में एक चमचा भरकर आप इसको फैला दीजिए। अगर आप इसको थोड़ा सा जल्दी बनाना चाहते हैं तो आप इसको एक मिनट के लिए ढककर पका लें। तो आप जैसे देख रहे हैं पकने के बाद इसका जो कलर है वो अपने आप ही ऑटोमेटिकली चेंज हो गया है। ऊपर की जो परत है वो भी सूख गई है और नीचे से भी ये हमारे अच्छे से सूख गया है। तो इसको यहाँ हम पलट देंगे और एक साइड से ये हमारे अच्छे से सिक चुका है, दूसरी साइड से भी हम इसको सेक लेंगे। अगर आपको यहाँ ज़रूरत लगे थोड़ा सा इस नाश्ते को और क्रिस्प बनाना हो तो साइड में थोड़ा सा हम दो चार बूंद तेल की डाल देंगे तो ये ऊपर से जितना क्रिस्प है नीचे से भी ये उतना ही क्रिस्प बनेगा। और जैसे कि मैंने आपको कहा ही, अगर आप तेल को अवॉइड करना चाहते हैं तो आप ना भी डालें, तब भी ये नाश्ता मज़े का ही बनेगा। दूसरी साइड से भी हमने इसे 20 सेकंड के लिए सेक लिया है और ये पहला नाश्ता तैयार है। इसको प्लेट में निकाल लेंगे। बस इसी तरीके से दोबारा भी हम इसी तरीके से चमचे से ये घोल भरेंगे और हल्का सा फैला देंगे। हमें अब यहाँ पर तेल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है नीचे, क्योंकि हमने जो पहली बार में यूज किया उसी तेल के अंदर ये भी बनकर तैयार हो जाएगा। बस इसी तरीके से ढक देंगे और जब इसको एक मिनट हो जाए, सारा काम हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर करना है ये। और इस तरीके से हम इसमें साइड से थोड़ा सा तेल डाल देंगे, अलट देंगे, पलट देंगे और इस तरीके से ही सारा नाश्ता यहाँ पर बनाकर रेडी कर लेंगे। अगर कभी बहुत ज़ोर वाली भूख लगी और इंस्टेंट कुछ बनाने का दिमाग में आए तो एक बार से आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। हफ्ते में पाँच दिन आप यही बनाना पसंद करोगे, क्योंकि ये रेसिपी बनती ही इतनी यमी है। सच में अगर आपने इसे बना के खा लिया ना, ये एक भी पीस इस नाश्ते का बिल्कुल नहीं बचेगा, सभी को बहुत पसंद आने वाला है। और साथ में बहुत कम तेल में बनकर ये नाश्ता तैयार हो जाता है, वो भी झटपट सेकंडों में। तो आज इस नाश्ते की वीडियो अगर आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो एक छोटा सा लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर से करें। और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को ज़रूर से प्रेस करें, जिससे रोज़ आने वाली मेरी नई रेसिपीज़ आप तक पहुंच पाए और आप उनका फ़ायदा उठा सकें। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए thanks for watching.